Hello friends, welcome back to my channel. आज एक और वीडियो आपके साथ में शेयर करने के लिए आई हूँ। जो लोग फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो को देख रहे हैं, मैं आपको बता देना चाहती हूँ, छोटी छोटी स्टोरीज, पैराग्राफ ऐसे मैं आपके साथ शेयर करती रहती हूँ, जिनसे हम बहुत सारी न्यू वर्ड सीखते हैं, अपनी वोकेबलरी को इम्प्रूव करते हैं, साथ ही जो भी ग्रामर दी जाती है मैं कोशिश करती हूँ कि ईजी में आपको एक्सप्लेन कर सकूँ। सो यस, आज हमारा टॉपिक होने वाला है if I had super power. और ये जो टॉपिक है ये ऐसा है कि आपको एज अ पैराग्राफ एग्जाम्स में लिखने के लिए आता है। 500 वर्ड्स लिखिए इस टॉपिक के ऊपर इस तरीके से। आज हम ये टॉपिक देख रहे हैं और इससे रिलेटेड जो भी टॉपिक्स रहेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में या फिर नेक्स्ट टाइम आपके साथ में मैं डिस्कस करूँगी। सो स्टार्ट करते हैं रीडिंग और देखते हैं इस टॉपिक में क्या है। Super powers, a concept deeply ingrained in human imagination, have always intrigued us. Super powers का मतलब होता है महाशक्तियाँ, ठीक है, या फिर सुपर शक्तियाँ आप ऐसे भी बोल सकते हैं। अ कॉन्सेप्ट एक अवधारणा है, डीपली गहराई से, इनग्रेन्ड मतलब रची बसी होना या फिर जमी हुई होना, in human imagination, in means में ह्यूमन इमेजिनेशन यानी कि मनुष्य की कल्पना में, इमेजिनेशन मतलब कल्पना करना, ठीक है। हैव ऑलवेज हमेशा रही है, इंट्रीग्ड अस, इंट्रीग्ड अस का मतलब क्या होता है, जब भी हम बोलना चाहते हैं साजिश या फिर आकर्षित करना, इन दोनों ही वर्ड्स के लिए हम इस वर्ड के लिए यूज कर सकते हैं। तो सिंपली सेंटेंस का मतलब क्या हो गया, महाशक्तियां जो हैं मानव कल्पना में गहराई से रची बसी एक अवधारणा है जो हमें हमेशा से ही आकर्षित करती रही है या फिर हमें हमेशा ही साजिश करवाती रही है। Simply if I were to have a super power, if I were अगर मेरे पास होती Superpower, अगर मेरे पास महाशक्तियां होती, I would choose, I would मैं करता, चूज यानी कि मैं चुनता, ठीक है, द एबिलिटी योग्यता को, to manipulate time, to manipulate time का मतलब क्या हुआ, मैनिपुलेट का मतलब होता है हेर फेर करना, टाइम मीन्स समय को। अगर मेरे पास Superpower होती तो मैं समय की हेर फेर करने की योग्यता को चुनता, ठीक है। वुड का यूज यहाँ पे हमने करता, ऐसा करता, इसके लिए यूज करा। दिस पावर यह शक्ति, would not allow, would not only allow, ये जो शक्ति है वो केवल मुझे अलाउ नहीं करती, me to rectify past mistakes, rectify यानी कि सुधारने के लिए, पास्ट मिस्टेक्स पुरानी गलतियां यानी या फिर अतीत की जो गलतियां थी केवल उन्हें ना सुधारने के लिए मदद करती, बल्कि, ठीक है, दिस पावर बल्कि, बट बल्कि also provide an opportunity to foresee future consequences, also साथ ही प्रोवाइड प्रदान करती, एन अपॉर्चुनिटी, एन अपॉर्चुनिटी इनके एक अवसर प्रदान करती, टू के लिए, फोरसी, फोरसी का मतलब होता है पूर्वानुमान होना, यानी कि कोई भी चीज होने वाली है पहले से ही पता लगा लग जाना। फ्यूचर कॉन्सिक्वेंसेस, फ्यूचर यानी कि भविष्य के कॉन्सिक्वेंसेस मतलब परिणामों को। तो साथ ही ये मुझे भविष्य में होने वाले जो भी परिणाम थे उनको पहले से ही पूर्वानुमान कराने में मेरे को अवसर देती, या फिर पहले से ही मुझे पता कराने में मेरे को अवसर देती, ठीक है। अगर मुझे पता होता तो ये चीज़ होती।
द एबिलिटी, ये जो योग्यता है, to travel back in time, the ability to travel, travel मतलब यात्रा करना, back in time, back in time समय में पीछे यात्रा करना, would enable me to fix my past errors. Would यानी कि वो करता, ठीक है, जो हम कहते हैं ना कि ऐसा होता हंड्रेड परसेंट नहीं, बट वो ऐसा सोच रहा है, कल्पना कर रहा है, सच्चाई नहीं है, तो हम वहाँ पर वुड का यूज़ करेंगे। इनेबल वो मुझे सक्षम करता, मी मीन्स मुझे, टू फिक्स, फिक्स यानी कि ठीक करना, पास्ट एरर्स यानी पास्ट की गलतियों को, पुरानी गलतियों को। ये जो एबिलिटी है मुझे समय में पीछे यात्रा करने वाली, मेरी पिछली गलतियों को या फिर पास्ट की गलतियों को ठीक करने में सक्षम करता। We all have moments, we all हम सभी के पास, हैव मीन्स है, मोमेंट्स हम सभी के क्षण हैं, इन our lives हमारे जीवन में। वी रिग्रेट हम अफसोस करते हैं, एंड विश टू चेंज और उन्हें बदलने की इच्छा करते हैं। विश यानी कि इच्छा करना या फिर कामना करना, टू चेंज उन्हें बदलने की इच्छा करते हैं। तो हम सभी के पास जो है जीवन में कुछ ऐसे क्षण होते हैं जिनमें हमें अफसोस होता है और हम उन्हें बदलने की इच्छा करते हैं। With such a power, with mean साथ में, such a power, such means ऐसी, अ पावर एक शक्ति के साथ, एक ऐसी शक्ति के साथ, I could revisit those moment, I could मैं कर सकता, ठीक है, रिविजिट मैं फिर से वो चीज़ पा सकता या फिर कर सकता, दोज मोमेंट्स वो जो क्षण थे मैं उनसे फिर से रिविजिट कर पाता या उनसे फिर मिल पाता, एंड मेक बेटर डिसीजंस और दोबारा से अच्छे निर्णय ले पाता। लीडिंग टू इम्प्रूव, लीडिंग यानी कि, अ, टू इम्प्रूव उन्नति करना या फिर बढ़ोतरी करना, या, अ, हम बोलते हैं ना कि, अ, बढ़ावा देना किसी भी चीज़ को। लीडिंग टू इम्प्रूव्ड, लीडिंग मतलब, अ, नेतृत्व करना, to improve outcome, improved outcome यानी कि अच्छे परिणाम, अच्छे परिणाम की तरफ मैं नेतृत्व करता। Equally cap-, equally captivating is the potential to lead into the future, leap into the future. Equally, equally मतलब समान रूप से या फिर बराबर मात्रा में। Captivity, captivity is the potential, captivity मतलब क्या होता है? कैप्टिवेटिंग मतलब होता है दिलचस्प या फिर कोई भी मनोकामना, मनोरमा। Is the potential, is the potential means क्षमता। To leap into, leap into का मतलब क्या होता है? लीप इनटू हमारा फ्रीजल वर्ब है और इसका मीनिंग होता है छलांग लगाना। द फ्यूचर, फ्यूचर मीन्स भविष्य में। तो समान रूप से भविष्य में ऐसी छलांग लगाना जो ये कि दिलचस्प छलांग लगाना मेरी क्षमता होता। या फिर आप ऐसे बोल सकते हैं कि भविष्य में छलांग लगाने की जो, अ, मेरी क्षमता है वो उतनी ही दिलकश है। सिंपली इस तरीके से भी बोल सकते हैं आप। दोनों ही तरीके से सेंटेंस को इजीली हम, अ, चेंज कर सकते हैं। This would allow, ये मुझे अलाउ करता। देखिए ये चीज़ हंड्रेड परसेंट होगी, अभी हमें ऐसा नहीं पता है, इसीलिए हम वुड का यूज़ कर रहे हैं। जब भी आप हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं है तब हम वुड का यूज़ कर लेते हैं, और वुड को हम और भी चीज़ों के लिए यूज़ करते हैं। This would allow, ये मुझे अनुमति देता, टू अंडरस्टैंड, समझने की, the implications of my present actions. The implications यानी कि उलझावों को या फिर निहितार्थ को जो मेरे प्रेजेंट एक्शंस के, यानी कि जो मेरे अभी वर्तमान में जो भी मेरे कार्य हैं उनके उलझाव को समझने में मुझे अनुमति देता। एंड और मेक नेसेसरी एडजस्टमेंट, और मेक यानी कि करता, नेसेसरी आवश्यक, एडजस्टमेंट का मतलब होता है सामंजस्य बिठाना या फिर समायोजन करना, और आवश्यक समा-, सामंजस्य बिठाने में मेरी मदद करता। It would provide a unique perspective on life. It would ये करता, प्रोवाइड प्रदान करता, अ यूनिक पर्सपेक्टिव, मुझे ये एक यूनिक यानी कि अनोखा पर्सपेक्टिव प्रदान करता। पर्सपेक्टिव मतलब क्या होता है? दृष्टिकोण, ऑन लाइफ, मुझे ये जीवन पर अनोखा दृष्टिकोण प्रदान करता। वेयर जहाँ I could, देखिए वेयर का मतलब कहाँ होता है, बट मैं आपको हमेशा बता चुकी हूँ, अगर ये सेंटेंस के बीच में आ रहा है, क्वेश्चन मार्क नहीं आ रहा है, इसका मतलब हो गया जहाँ। I could मैं कर सकता, ठीक है। बैलेंस my action, मैं अपने जो कार्य हैं उनको बैलेंस कर सकता, based on their future impact. Based यानी कि जो आधारित है, ऑन their future impact, उनके जो, अ, भविष्य के जो भी उनके प्रभाव पड़ेंगे उन पर जो आधारित है मैं उनको बैलेंस कर सकता, यानी कि उनका मैं संतुलन कर सकता, उनको मैं संतुलित कर सकता, जो भी चीज़ें मेरी होने वाली थी, ठीक है। चैलेंजेस एंड, अब ये जो हमारा टॉपिक आ गया, चैलेंजेस का मतलब क्या होता है? चुनौतियाँ, चुनौतियाँ और चैलेंजेस चुनौतियाँ एंड एथिकल डायलेमा, चुनौतियाँ और एथिकल डायलेमा। एथिकल मीन्स होता है नैतिक। अब डायलेमा मतलब क्या होता है? डायलेमा मतलब होता है जब हमें किसी भी दो बड़ी चीज़ों में, ठीक है, जो हमारी लाइफ में इंपॉर्टेंट होती हैं, उनमें से किसी एक को चुनना होता है, मतलब हमारे बीच में, हमारे मन में दुविधा होती है चुनाव करने की, कि कोई भी चीज़ हमारे लिए कौन सी चीज़ इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो this Superpower, ये Superpower हाउएवर, हालांकि, would come with its own set of challenges and ethical dilemma. ये जो Superpower है, would come, would come means वो आ सकती है, with its own, with its own यानी कि इसके अपने साथ, सेट ऑफ चैलेंजेस यानी कि इसके अपने चुनौतियों के सेट के साथ में ये आ सकती है। या फिर हम बोलेंगे ये जो Superpower है ये उसकी अपनी खुद की चुनौतियों और नैतिक दुविधाओं के साथ आएगी, ठीक है। हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं है, इसीलिए हम आएगी भी बोल सकते हैं और आ सकती है ये भी बोल सकते हैं, ठीक है। आती, सॉरी आ सकती नहीं, आती। Would it be right to change the past and alter the course of history? Would it be right, क्या ये सही होता, टू चेंज the past, पास्ट को यानी कि इतिहास को बदलना क्या सही होता? एंड और alter the curse of history, utter यानी कि बदलना, द कर्स ऑफ हिस्ट्री, जो इतिहास का जो कड़वा सच्चाई रही है क्या उसको बदलना सच होता? Would knowing, would knowing the future rob life of its spontaneity and thrill. Would knowing यानी कि जानते हुए, the future rob, future rob का मतलब क्या हो गया, भविष्य की जो भी रॉब है, रॉब का मतलब होता है, जैसे आप बोल सकते हैं खत्म होना, life of its spontaneity, spontaneity यानी सहजता, एंड थ्रिल, थ्रिल मीन्स क्या होता है, थ्रिल मीन्स होता है हम जैसे बोलते हैं कि रोमांच हमारे जीवन के अंदर, तो क्या इसके होने से हमारे जीवन की सहजता और रोमांच खत्म हो जाता है, यानी कि हमारे भविष्य का जो सहजता है और रोमांच है वो खत्म हो जाता। These are question that need careful consideration. These are question, ये प्रश्न है, दैट नीड जिन्हें आवश्यकता है, केयरफुल कंसिडरेशन, केयरफुल मतलब सावधान तरीके से, कंसिडरेशन का मतलब क्या होता है, कंसिडरेशन का मतलब होता है विचार करने की। ये कुछ क्वेश्चन है जिन पर हमें सावधान तरीके से विचार करने की आवश्यकता है या फिर ज़रूरत है। नीड मीन्स आवश्यकता या फिर ज़रूरत, कि अगर हमें हमारा भविष्य पता लग जाता समय में जाकर के, तो क्या जो भी हमारे साथ में हम कहते हैं ना कि सरप्राइज मिलना है, तो वो सरप्राइज तो सरप्राइज रहता ही नहीं। इस वे में ये सेंटेंस बात कहना चाह रहा है। आई होप आपको ये टॉपिक पसंद आया होगा और ये जो टॉपिक है आपको एग्जाम्स में लिखने के लिए 90% आता है। मैंने काफ़ी सारी जगहों पर देखा था, तो ये जो टॉपिक है ना ये टॉप 10 टॉपिक्स में से है, आप इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। आज के जो थ्री वर्ड्स हैं जिनको आपको सेंटेंस बनाना है, फर्स्ट है रेक्टिफाई मीन्स सुधारना, नेक्स्ट है रिग्रेट, रिग्रेट मीन्स अफसोस करना, थर्ड है डायलेमास, डायलेमास यानी कि दुविधा होना। बट इसको आप ऐसे नहीं बोल सकते कि मैं चाय पीऊँ या मैं कॉफ़ी पीऊँ, छोटी मोटी चीज़ है, नहीं, बट आपको जब बड़ी चीज़ के बारे में सोचना है तब आप डायलेमा वर्ड को यूज़ करते हैं, यानी कि इसको यूज़ करने के भी कुछ तरीके हो सकते हैं। आज के जो हमारे थ्री वर्ड्स हैं डिक्टेशन के, फर्स्ट है इंग्रेंट, इंग्रेंट, थर्ड है फोरसी एंड थर्ड हमारा है कॉन्सिक्वेंसेस। फर्स्ट है ingrained, foresee and consequences. I hope ये टॉपिक और ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। कैसा लगा है प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप चाहते हैं कोई और टॉपिक में मैं आपके साथ में वीडियो शेयर करूं, जो भी टॉपिक आपको लगता है कि ये शेयर करना चाहिए, आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। Thanks for watching.